हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है दिव्या। आइए स्टार्ट करते हैं part 2 chapter 11 schedule animals of wild life protection act 1972। Chapter start करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी Vysh IAS को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर प्रेस कीजिए और इन वीडियोस को ज़्यादा से लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, राइट। और आपको यूपीएससी से रिलेटेड किसी भी तरह की गाइडेंस की ज़रूरत है आप ज़रूर कॉल करिए वाइश सर को, राइट। तो हमने प्रीवियस पार्ट में हमने पढ़ा था हिस्पिड एयर के बारे में, ओके, और फिर बाद में हॉक बैजर के बारे में और फिर हुलॉक गिबॉन के बारे में जो कि वेस्टर्न में है। यहाँ पे आप इनके पिक्चर्स देख सकते हैं। ये आपका हॉक बैजर है, यहाँ पे ये इस हिस्पिड एयर है और ये हुलॉक गिबॉन वेस्टर्न, राइट। तो अब हम ईस्टर्न हुलॉक गिबॉन के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पर इसका स्टेटस है वल्नरेबल। उसके बाद कहाँ पाया जाता है, साउथ चाइना, सदर्न चाइना में और चिंदविन रिवर, राइट, जो म्यांमार में है। उसके बाद बाउंड्री बिटवीन जो हुलॉक गिबॉन, राइट, जो पाया जाता है वो चिंदविन हेड वाटर वहाँ पे ज़्यादा पाया जाता है। और इंडिया में ये नहीं पाया जाता, लेकिन मतलब मे बी ईस्टर्न अरुणाचल प्रदेश में पाया जाता है, लेकिन मोस्टली नहीं देखा गया इंडिया में, राइट। फिर इसका किस तरह के जोग्राफिकल एरियाज़ में है ये, हिली फॉरेस्ट एरियाज़ में, माउंटेनियस एरियाज़ में, राइट। तो पायरोडाइम डोमिनेटेड उस तरह के फॉरेस्ट में ज़्यादा पाया जाता है, राइट। और फिर बाद में इसे खतरा किस किस चीज़ों से, habitat loss, fragmentation, human interference और हंटिंग से, राइट। अब हम आगे देखते हैं लेपर्ड। तो लेपर्ड का स्टेटस है नियर थ्रेटेंड, राइट। तो अब और देखते हैं ये कहाँ पाया जाता है, राइट। यहाँ पे देखिए, ये देखिए south west Asia, Himalayan foothills, India, China और जावा में और श्रीलंका में भी पाया जाता है। लेपर्ड्स जो कि होते हैं मोस्टली फॉरेस्ट, इंडिया के जो फॉरेस्ट में पाए जाते हैं, जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है वहाँ पे पाए जाते हैं लेपर्ड्स, राइट। और जोग्राफिकल एरिया रेन फॉरेस्ट से लेकर डेजर्ट में भी पाया जाता है। तो इंडिया में जो है ऑल फॉरेस्ट टाइप्स है, जैसे कि ट्रॉपिकल से rain forest, tropical rain forest से लेकर जो टेम्परेट डेसिडुअस और एल्पाइन कॉनिफरस फॉरेस्ट, मतलब इसका जो स्पेक्ट्रम है काफ़ी बड़ा है, राइट। और फिर इसे खतरा किस किस चीज़ों से है, हैबिटेट लॉस, डिफॉरेस्टेशन से, राइट। और जो पोचिंग, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, पोचिंग है ये, राइट। तो इलीगल ट्रेड के लिए जो पोचिंग की जाती है उससे इसे खतरा है, और जो ह्यूमन अटैक करते हैं उससे इसे खतरा है, राइट। ये आप लेपर्ड की पिक्चर देख सकते हैं। और लेपर्ड और चीता में डिफरेंस होता है, होप आप समझ गए होंगे, राइट, पिक्चर से। फिर आता है leopard cat, right. Leopard cat इसकी कैटेगरी है लीस्ट कंसर्न, राइट। इसका कंजर्वेशन स्टेटस है। ये वाइड स्प्रेड जो एशिया में काफ़ी दूर तक फैला हुआ है, काफ़ी ज़्यादा जगह पे फैला हुआ है, मोस्टली इंडिया में और पाया जाता है, और वेस्ट पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में और हिमालयन फुटहिल्स में पाया जाता है, और चाइना और रशिया में भी पाया जाता है, राइट।
तो इसलिए एशिया में फैला हुआ है ऐसा कहा गया है। और रिवर्स में जब अप टू 3000 जो मीटर है एक्सटेंट, मतलब जो रिवर वैलीज है उनसे मतलब 3000 मीटर तक की दूरी तक पाया जाता है। और क्या है जो जोग्राफिकल एरियाज ट्रॉपिकल से लेकर tropical to temperate broad leaf, right, इस तरह के फॉरेस्ट में पाया जाता है। कॉनिफरस ग्रासलैंड में भी पाया जाता है। कोल्ड स्टेपी से लेकर डेजर्ट में भी पाया जाता है, जो पाकिस्तान के डेजर्ट है वहाँ पर भी ये इसे पाया गया है, राइट। फिर इसे खतरा किस चीज़ों से है, मेजर थ्रेट किस किस चीज़ों से है, कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन, इसकी खाल के लिए इसे एक्सप्लॉयट किया जाता है, इसकी हंटिंग की जाती है। और फिर जो लेपर्ड कैट है उसे डोमेस्टिकेट मतलब उसे घर में रखा जाता है। और hybridization is also not threat, right. तो फिर हाइब्रिडाइजेशन से इसे कोई ख़तरा नहीं है। उसके बाद अब आगे देखते हैं रेड पैंडा के बारे में। इसका स्टेटस है एंडेंजर्ड। ये पाया जाता है नेपाल, इंडिया, भूटान, म्यांमार, तो मोस्टली जो नॉर्थ ईस्टर्न एरिया है, राइट, वहाँ पे पाया जाता है। उसके बाद सदर्न चाइना में और मेघालयन प्लेटो में पाया जाता है और इंडिया में नॉर्थ ईस्ट, राइट। तो टेम्परेट, तो वहाँ पे कैसा रहता है, टेम्परेट फॉरेस्ट जहाँ पे बैम्बू थिकेस्ट होते हैं। तो आपको पता ही होगा, तो जो पैंडा होते हैं उनका स्टेपल फूड बैम्बू होता है, तो इसलिए तो जहाँ पे ज़्यादा बैम्बू पाए जाते हैं, राइट। उसके बाद फिर हैबिटेट लॉस से इसे खतरा है, पोचिंग होती है, इनब्रीडिंग डिप्रेशन से इन्हें खतरा होता है। फिर आता है लायन टेल्ड मैकैक, इसके बारे में हमने इसी चैप्टर में पढ़ा था पहले, राइट। तो लायन टेल्ड मैकैक इसका जो स्टेटस है वो एंडेंजर्ड है, राइट। तो ये वेस्टर्न घाट्स में स्पेशली, मतलब एंडेमिक मतलब जो वहीं पे पाया जाता है, राइट, एंडेमिक, तो वेस्टर्न घाट्स के में एंडेमिक है, वहाँ पे ही ये पाया जाता है। उसके बाद सदर्न वेस्टर्न इंडिया जैसे कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, राइट, इन एरियाज में ये पाया जाता है जहाँ पे मतलब ये वेस्टर्न घाट्स हैं। अपर कैनपी, तो यहाँ पे देख लीजिए अपर कैनपी होती है, तो जो ट्रॉपिकल एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट होते हैं उसकी जो अपर कैनपी होती है, जो ऊपर, राइट, होते हैं ना, आपको पता होगा रेन फॉरेस्ट में किस तरह से कैनपी ये सब बनती है, वहाँ पे ज़्यादा पाए जाते हैं। और मानसून फॉरेस्ट, राइट, तो जैसा कि वेस्ट घाट का एरिया है वहाँ पे जैसे जोग्राफी है तो वहाँ पे ज़्यादा पाया जाता है। और ये एंडेमिक भी है, ये भी आपको याद रखना है, राइट। ये सब चीज़ें थोड़े ध्यान देने वाली होती हैं और ये इम्पॉर्टेंट भी है। फिर इसे खतरा है हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन से, और जो एग्जॉटिक प्लांट्स ये सब कुछ होते हैं ना, हम लोग एग्जॉटिक प्लांट्स को इंट्रोड्यूस कर जाते हैं, उसके वजह से जो नेटिव प्लांट्स होते हैं उनको खतरा होने लग जाता है, उनकी एग्जिस्टेंस पे प्रॉब्लम आ जाती है, तो उससे भी इसे खतरा है, जैसे कि टी, यूकेलिप्टस और कॉफ़ी से, राइट। ये है आपका लायन टेल्ड मैकैक, ये है आपका लेपर्ड कैट और ये रेड पैंडा, राइट। फिर आते हैं हम इंडो पैसिफिक फिलर्स पोरपोइस पे, राइट। इसका स्टेटस है वल्नरेबल। ये मोस्टली जो मालाबार वेस्ट है इंडिया का वहाँ पाया जाता है। तो मालाबार मतलब मालाबार वैसे भी कोस्ट है तो कोस्टल वाटर में पाया जाता है, शैलो बे में पाया जाता है, मैंग्रोव, स्वॉम्प्स, एस्चुरी, सो मोस्टली जहाँ पे वाटर बॉडीज होती है वहाँ पे ये पाया जाता है। तो ये इसे खतरा किस किस चीज़ों से है, Susceptible to entanglement in gillnets, जहाँ पे जो फिशिंग के लिए इस तरह से जो जाले बिछाए जाते हैं उनसे इसे खतरा है, राइट। और पोल्यूशन, क्योंकि मराइन जो पानी में रहता है, वाटर बॉडी में रहता है, तो उसे जो पोल्यूशन होता है एक्वेटिक बॉडीज़ में, उससे इसे खतरा है। और जो बोट के वजह से ट्रैफिक, क्योंकि वहाँ पे बोट्स चलती है, जहाज़ चलते हैं, तो उस ट्रैफिक से भी इसे बहुत खतरा होता है, राइट। उसके बाद हम देख आते हैं रेड स्लेंडर लोरिस, ऐसे यहाँ पे लोरिस, और ग्रे स्लेंडर लोरिस, राइट। तो इसका स्टेटस है endangered, right, endangered least concern. Okay, red का है एंडेंजर्ड और ग्रे का है लीस्ट कंसर्न, राइट। तो इसकी जोग्राफिकल लोकेशन मतलब कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, श्रीलंका, सदर्न ईस्टर्न इंडिया जैसे कि आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, तमिलनाडु और श्रीलंका में भी पाया जाता है, राइट। और फिर बाद में प्राइमरीली ये कहाँ पे इंसेक्टिवोर्स होते हैं, राइट, ये इंसेक्ट्स को खाते हैं। और नियर ह्यूमन हैबिटेशन, मतलब जो जैसे जहाँ पे इंसान रहते हैं उसके आसपास ही इनका हैबिटेशन होता है, उनका जगह होती है, वो वहाँ पे रहते हैं। अब इसे खतरा किस चीज़ से, हैबिटेट लॉस, राइट, क्योंकि ज़्यादा इंसानों के पास रहते हैं तो रोड से सब में आते हैं, वहाँ पे मर जाते हैं। और फिर इलेक्ट्रिसिटी वहाँ पे, क्योंकि तारों से ये सबसे उनसे इन्हें खतरा होता है, उससे भी मर जाते हैं। और जो मेडिसिन में इनका इस्तेमाल किया जाता है, राइट, उस वजह से इन्हें खतरा है। फिर हम आते हैं एशियन कैराकल लिंक्स, ये भी इंपॉर्टेंट स्पीसीज़ है, याद रखना है आपको, लीस्ट कंसर्न है लेकिन इम्पॉर्टेंट है। फिर कहाँ पाया जाता है, अफ्रीका में, right, Central Asia, South West Asia और इंडिया में। फिर इसकी geographical location semi desert, right, जैसे ओपन सवाना होता है और मॉइस्ट वुडलैंड जहाँ पे पाए जाते हैं, इवन एवरग्रीन फॉरेस्ट में भी पाया जाता है, राइट। इसे खतरा है हैबिटेट डिस्ट्रक्शन से, कॉमन फैक्टर है। उसके बाद हंटिंग, राइट, जो वहाँ के आसपास में जो मवेशी होते हैं उनसे भी इन्हें खतरा है और हंटिंग की जाती है क्योंकि वहाँ के जो मवेशी हैं उनके लिए खतरा बन जाते हैं, इसलिए इनकी हंटिंग की जाती है। तो ये आपका यहाँ पे देखिए पोरपोइस, यहाँ पे क्या नाम दिया गया था, इंडो पैसिफिक फिनलर्स पोरपोइस। तो ये है आपका फिनलर पोरपोइस, ये आपका है लॉरिस, रेड लॉरिस और फिर ग्रे स्लेंडर लॉरिस, ये रेड है और फिर ग्रे भी होता है। और ये है आपका एशियन कैराकल लिंक्स, या जिसे लिंक्स भी कहते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं तो मालाबार सिवेट, राइट। अगर आपको सिवेट याद रखना है तो हमेशा कॉफ़ी याद रखिए और आप एक्सप्लोर कीजिए कि क्यों सिवेट को कॉफ़ी से रिलेट किया जाता है। तो मालाबार सिवेट, राइट, तो इसका स्टेटस है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, राइट। और पाया कहाँ कहाँ जाता है, तो मालाबार कहाँ है, इसलिए वेस्टर्न घाट्स, ये आपको याद रखना है, कॉमन सेंस की बात है, नाम से आपको पता चल जाना चाहिए, राइट। तो फिर ये वेस्टर्न घाट्स में ज़्यादातर का वहाँ का एंडेमिक है, ओके। और फिर कोस्टल डिस्ट्रिक्ट, जहाँ वेस्टर्न घाट्स के कोस्टल डिस्ट्रिक्ट है, जैसे कन्याकुमारी, वायनाड, कुर्ग, राइट, जो कि कर्नाटका में है, वहाँ पे पाया जाता है। उसके बाद फॉरेस्ट देखिए, लो लैंड फॉरेस्ट हो गए जहाँ पे लो लैंड स्वॉम्प होते हैं, रिपेरियन फॉरेस्ट होते हैं, कोस्टल प्लेन्स डिस्ट्रिक्ट, राइट। तो यहाँ मतलब कोस्टल एरियाज में पाया जाता है। उसके बाद देखिए हैबिटेट लॉस से इसे प्रॉब्लम है, मतलब उससे खतरा है इसे, डिग्रेडेशन, उसके हैबिटेट का डिग्रेडेशन, और फिर इसका शिकार किया जाता है सिवेट ऑयल के लिए, राइट। फिर आगे देखते हैं सन बेयर, तो ये एक तरह का भालू है सन बेयर, इसकी कैटेगरी है वल्नरेबल कंजर्वेशन कैटेगरी। और फिर बाद में कहाँ पाया जाता है, साउथ ईस्ट एशिया में, नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में, मतलब नॉर्थ ईस्ट में, और सदर्न चाइना में और बांग्लादेश में। तो मोस्टली ये जो इंडिया के साउथ में पड़ता है और नॉर्थ और साउथ, नॉर्थ सॉरी साउथ में, नॉर्थ और ईस्ट में जहाँ पे पड़ता है, इंडिया के जो भी पार्ट्स है वहाँ पे ज़्यादातर पाया जाता है सन बेयर, ओके। तो वहाँ पे कैसी ज्योग्राफी होती है, ट्रॉपिकल फॉरेस्ट होते हैं, हैबिटेट्स होते हैं, मैंग्रोव्स होते हैं, स्वॉम्प होते हैं, राइट। तो इसे भी हैबिटेट लॉस से खतरा है, कमर्शियल हंटिंग की वजह से इसे खतरा है। फिर आता है मार्बल्ड कैट, इसकी कैटेगरी है कंजर्वेशन स्टेटस है वेलनरेबल, राइट। और कहाँ पाया जाता है, tropical Indo Malay westwards, right. तो जो फुट हिल्स है वहाँ पे पाया जाता है, और इंडो मलाय जो जगह है वहाँ पे, और नेपाल, चाइना और सुमात्रा, राइट। तो मोस्टली जो ईस्टर्न साइड्स हैं, ईस्टर्न साइड है और वेस्ट और हिमालय, राइट, उस तरफ यहाँ पे ये पाए जाते हैं। फिर इसकी ज्योग्राफी देखते हैं, mixed deciduous evergreen tropical rain forest, right. फिर आते हैं इसे खतरा किस किस चीज़ों से है, तो डिफॉरेस्टेशन से है ऑब्वियसली, और जो ऑयल पाम होते हैं उससे भी इसे खतरा होता है। हमने देखा था जब ऑयल पाम फार्मिंग के वजह से ये भी एक कितना बड़ा इन्वायरमेंटल इशू है, राइट। तो फिर उससे, उस फार्मिंग की वजह से मार्बल्ड कैट को बहुत थ्रेट है, राइट, उससे इसे खतरा है। फिर जो एग्रीकल्चर होता है उस वजह से भी इसे काफ़ी नुकसान होता है। फिर आता है मारखोर, तो इसका स्टेटस है conservation status near threaten, right. और ये पाया जाता है नॉर्थ ईस्ट अफगानिस्तान में, ओके। और फिर नॉर्दर्न इंडिया में जैसे जम्मू एंड कश्मीर, ऑब्वियसली बात है तो थोड़ा इंडिया के नॉर्दर्न साइड में ही होगा, अफगानिस्तान में है, फिर नॉर्थ ईस्ट में, नॉर्दर्न इंडिया में जम्मू एंड कश्मीर, उसके बाद पाकिस्तान, फिर उज़्बेकिस्तान, राइट, यहाँ पे उज़्बेकिस्तान होगा। और फिर बाद में पीर पंजल, जो पीर पंजल रेंज है, राइट, ये ऑब्वियसली कहाँ है, इंडिया के किस तरफ पड़ता है। फिर बनिहाल पास है जो कि जम्मू में है, और श्रीनगर हाईवे, राइट, इन इन जगह में पाया जाता है।
तो जैसे माउंटेन टेरेंस, ऑब्वियसली बात है ना, यहाँ से आपको पता चल गया होगा माउंटेन टेरेंस में ये पाया जाता है और ये मोस्टली ग्रासेस और लीव्स खाते हैं। हाइट भी दी गई है माउंटेन टेरेंस की 600 मीटर से लेकर 3600 मीटर्स तक। तो इसे हंटिंग से और हैबिटेट के चेंज होने की वजह से काफ़ी ज़्यादा इसे खतरा पहुंचता है और आर्म कॉन्फ्लिक्ट होता है, क्योंकि आपको पता है ये बॉर्डर एरियाज़ में है पड़ता है, तो इस वजह से वहाँ पे आर्म फोर्सेस की डिप्लॉयमेंट होती है, तो उस वजह से भी इसे काफ़ी नेचर को नुकसान पहुँचता है, तो इससे इसे भी नुकसान पहुँचता है। पिक्चर्स आप देख सकते हैं, यहाँ पे मार्बल्ड कैट है, ये आपका मार्बल्ड कैट है, राइट। उसके बाद आपका यस यहाँ पे ये देखिए मलाबार सीवेट, तो ये आपका है सीवेट, राइट। फिर ये आपका सनबेर, ये आपका सनबेर है और ये है आपका मारखोर जो कि पीर पंजल एरिया उस वहाँ पे पड़ता है। फिर अब आते हैं mouse deer, right. Mouse deer, तो इसका नाम ऐसा क्यों दिया गया आप इसके पिक्चर देख के समझ जाएंगे, राइट। माउस डियर, तो conservation status least concern, right. India में तमिलनाडु, केरला और साउथ में पाया जाता है और राजस्थान में भी पाया जाता है, राइट। तो मतलब थोड़ी बहुत वाइड रेंज है इसकी। ट्रॉपिकल डेसिडुअस में, moist evergreen, semi evergreen forest में भी पाया जाता है और पेनिनसुलर हिल्स में पाया जाता है। हंटिंग के वजह से मोस्टली मीट पर्पसेस के वजह से इसे इस्तेमाल किया जाता है वेस्टर्न घाट और ईस्टर्न घाट में, राइट। फिर आगे देखते हैं हिमालयन मस्क डियर, राइट। तो ये इसका स्टेटस है एंडेंजर्ड। ये हिमालयन एरियाज में पाया जाता है, भूटान में पाया जाता है, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, सिक्किम में पाया जाता है, फिर नेपाल और चाइना। तो देखिए अब हिमालयन है तो अल्पाइन एनवायरनमेंट में रहना इसे पसंद है, वहाँ पे इसका हैबिटेट है, right. Barren plateaus, high altitudes, मतलब जहाँ पे ज़्यादा पेड़ पौधे नहीं उगते हैं, राइट। तो हाई एल्टीट्यूड में रहते हैं और फिर बाद में श्रब लैंड्स फॉरेस्ट, उस तरह के फॉरेस्ट में रहते हैं, राइट। फिर इनका मीट के लिए हंटिंग की जाती है, शिकार किया जाता है। ट्रेड के लिए इसके जो मस्क ग्लैंड्स होते हैं उनसे धंधा किया जाता है, उस वजह से इनका शिकार किया जाता है। और कॉस्मेटिक और फार्मास्यूटिकल पर्पस के लिए भी इनका शिकार किया जाता है और जिनसे इसे मेजर थ्रेट है, बहुत ज़्यादा खतरा है। फिर नीलगिरी लंगूर, राइट, इसका स्टेटस है वल्नरेबल, वेस्टर्न घाट्स में पाया जाता है। नीलगिरी कहाँ पे, आप ऑब्वियसली आपको पता होगा कहाँ पे है, तो वेस्टर्न घाट्स में और साउथ वेस्टर्न इंडिया में, जैसे कर्नाटका, केरला और तमिलनाडु, राइट। ज्योग्राफी देखते हैं, evergreen, semi evergreen, moist deciduous, riparian forest और लोअर एल्टीट्यूड में मोस्टली पाया जाता है। और इसका शिकार किया जाता है इसकी स्किन के लिए, मेडिसिन के लिए, राइट। और हैबिटेट लॉस की वजह से इसे खतरा है, माइनिंग के जो वहाँ पे होती है उससे इसे खतरा है, डैम्स बनते हैं और रोड फील्ड्स, तो राइट इस तरह के प्रोजेक्ट्स की वजह से इसका हैबिटेट लॉस हो रहा है, तो इसे थ्रेट पहुँच रहा है, खतरा हो रहा है। फिर नीलगिरी ताहार, राइट, इसका स्टेटस है एंडेंजर्ड।
हमने पहले हिमालयन ताहार के बारे में पढ़ा था, अब हम पढ़ रहे हैं नीलगिरी तहार के बारे में। तो 5% of west Ghats in South India, right. तो जो 5% है वहाँ पे पाया जाता है, जहाँ जैसे कि केरला और तमिलनाडु में। तो हाई एलिवेशन एरियाज में रहते हैं और grass covered with hills, right. तो जैसे ऐसे जो पहाड़ होते हैं जो घास से भरे होते हैं, क्योंकि ये मोस्टली क्या करते हैं, ये ग्रेजिंग से खाते हैं, राइट। जो पेड़ पौधे हैं उन्हीं को खाते हैं, तो इसलिए ग्रास ये सब खाते हैं, तो ऐसी जगह में ज़्यादा रहते हैं। हैबिटेट लॉस के वजह से इसे खतरा है और पोचिंग के वजह से शिकार किया जाता है इसका, राइट। तो आप ये देख सकते हैं माउस डियर के बारे में पहले देखते हैं, जो सबसे इंटरेस्टिंग है यहाँ पे। ये देखिए माउस डियर, तो ये डियर के जैसा भी दिखता है और ये होता है एकदम चूहे के जैसा है, इसलिए इसका नाम ऐसा है, राइट, माउस डियर। उसके बाद हम देखते हैं हिमालयन मस्क डियर, तो ये देखिए ये है आपका हिमालयन मस्क डियर, राइट, कुछ ऐसा दिखता है। और फिर बाद में नीलगिरी लंगूर, तो ये है आपका नीलगिरी लंगूर, राइट। और फिर आता है नीलगिरी तहार, राइट, तो ये आपका तहार है। अब आगे बढ़ते हैं Indian pangolin, right. Indian pangolin status near threatened, कहाँ कहाँ पाया जाता है? South Asia, eastern part of Pakistan to India, India में भी पाया जाता है। नॉर्थ ईस्ट में ये नहीं पाया जाता, राइट। ये देखिए नॉर्थ ईस्ट में नहीं पाया जाता। हिमालय से लेकर एक्सट्रीम साउथ में भी ये पाए जाते हैं, इंडिया में, तमिलनाडु और केरला में, राइट। तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में ओपन लैंड जो ग्रास लैंड्स होते हैं वहाँ पे पाए जाते हैं, और जहाँ पे ह्यूमन सेटलमेंट मतलब जहाँ पे इंसान ज़्यादा रहते हैं वहाँ पे भी पाए जाते हैं। इसका मीट के लिए और इसका मेडिसिन के लिए इसकी शिकार की जाती है, राइट। और बूट्स और शूज़ में भी इसके जो स्केल्स होते हैं उसके लिए इसका शिकार किया जाता है पैंगोलिन्स का, इसे उसे बहुत खतरा पहुंचता है। फिर आता है पिग्मी हॉग। पिग्मी हॉग इसका स्टेटस है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, राइट। तो ये नॉर्थ वेस्ट बंगाल में, नॉर्दर्न और वेस्टर्न जो असम है वहाँ पे पाया जाता है। हिमालयन फुटहिल्स में पाया जाता है असम तक, राइट। फिर आगे देखते हैं ज्योग्राफी, स्मॉलेस्ट और रेयरेस्ट वाइल्ड पिग है ये, काफ़ी बहुत छोटा है और छोटा जो पिग का जो कैटेगरी है उसमें बहुत छोटा है और बहुत रेयर टाइप का पिग है ये। मोस्टली ग्रासलैंड और श्रब और ट्रीज में पाया जाता है, राइट। ग्रासलैंड्स में पाया जाता है जहाँ पे ट्रीज और श्रब्स होते हैं। इसे खतरा है हैबिटेट लॉस से और जो नेचुरल सक्सेशन होता है उस वजह से भी इसे थ्रेट पहुंचता है, राइट, इसके सर्वाइवल को। फिर ग्रेट वन हॉर्न राइनो, इसका स्टेटस है वल्नरेबल, राइट। तो नॉर्दर्न पार्ट है जो इंडिया में, वहाँ पे जैसे इंडस हो गया और गंगा ब्रह्मपुत्र बेसिन हो गया और नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इन सब एरिया। तो मतलब मोस्टली जो नॉर्दर्न पार्ट है, नॉर्दर्न पार्ट में इस पूरे ईस्ट से लेकर वेस्ट तक वह उस वहाँ पे ये फैला हुआ है, राइट।
राइट। तो फिर आगे देखते हैं, लेकिन जहाँ पे वाटर बॉडीज़ है ये भी याद रखना है आपको, ये नहीं कि राजस्थान चले गए, राइट, जहाँ पे वाटर है नहीं, ये याद रखना है। तो फिर रिवराइन ग्रासलैंड्स हो गए, तराई एरियाज हो गए जहाँ पे एलुवियल ग्रासलैंड, क्योंकि यहाँ पे हम बात करें गंगा की तो गंगा पूरा एलुवियल प्लेन्स है। और फिर ग्रासलैंड में पाए जाते हैं, स्वॉम्प्स और फॉरेस्ट में भी पाए जाते हैं, राइट। फिर आता है इसे खतरा किस किस चीज़ से, हैबिटेट लॉस से, पोचिंग से। इसकी जो वन हॉर्न होता है इसके लिए जो इसका सींग होता है जिसे हॉर्न कहते हैं, उसके लिए इसे मारा जाता है, इसका शिकार किया जाता है। और फिर चाइना में मेडिसिनल यूज़ भी किया जाता है, इस वजह से इसे बहुत खतरा है। तो ये है आपका वन हॉर्न चाइना, ये है इंडियन पैंगोलिन, राइट, और ये है आपका pygmy hog, right, pygmy hog. आगे बढ़ते हैं, रस्टी स्पॉटेड कैट, इसका स्टेटस है वल्नरेबल। पाया जाता है कहाँ पे, इंडिया और श्रीलंका में, मोस्टली ये कन्फाइंड टू साउथ, मतलब ज़्यादा ये साउथ में ही रहता है, पाया जाता है, राइट, वहीं पे मिलता है ये नहीं कि नॉर्थ ईस्ट में हो गया और नॉर्दर्न साइड में या फिर वेस्टर्न साइड में, सिर्फ ये साउथ में पाया जाता है, राइट। तो मॉइस्ट और ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट में पाया जाता है, स्क्रब्स और ग्रासलैंड में पाया जाता है, लेकिन एवरग्रीन फॉरेस्ट में ये नहीं पाया जाता, राइट। और इसे खतरा है हैबिटेट लॉस से और एग्रीकल्चर के वजह से उसका हैबिटेट लॉस होता है, उससे इसे ज़्यादा खतरा है। फिर आता है हिमालयन सेरो, सेरो ये है नियर थ्रेटन्ड, राइट, इसकी कंजर्वेशन कैटेगरी। फिर ये कहाँ पाया जाता है, south east Bangladesh, Himalaya, Bhutan, northern India, Sikkim, Nepal, north east India और वेस्ट म्यांमार में, राइट। तो स्टीप हिल्स होते हैं और जो रॉकी प्लेन्स होते हैं जहाँ पे लाइमस्टोन ये सब होते हैं, तो मतलब जो हायर टेरेन्स है वहाँ पे ये पाया जाता है, राइट, हिल्स ये सब। फिर इसे खतरा किस किस चीज़ से है, मीट, राइट, मीट से, और जो ट्रॉपिक हैबिटेट डिस्ट्रक्शन होता है, राइट, वहाँ उस मतलब इसका हैबिटेट से जो डिस्ट्रक्शन हो जाता है एग्रीकल्चर की वजह से और फ्यूल वुड की वजह से, उसे इसे खतरा है। उसके बाद आता है एशिया स्मॉल क्रॉल्ड ऑटर, ये ऑटर है, OTTER, otter, right. तो इसका स्टेटस है वल्नरेबल। कहाँ कहाँ पाया जाता है, इंडिया में हिमालयन फुट हिल्स में, जो हिमाचल प्रदेश के कुल्लू मनाली है वहाँ पे, कुल्लू साइड में, राइट, और वेस्ट बंगाल में, असम में, अरुणाचल प्रदेश, राइट, सिक्किम, यहाँ पे पाया जाता है। और उसके बाद फिर कुर्ग में जो कि कर्नाटका में पड़ता है, अशाम्बू, नीलगिरी, पलनी हिल्स जो कि तमिलनाडु में है और केरला में पाया जाता है, राइट। तो नॉर्थ ईस्ट से लेकर इवन नॉर्दर्न साइड से लेकर ये साउथ में भी पाया जाता है। तो राइट, तो फिर ये वेटलैंड सिस्टम जहाँ पे पूल्स होते हैं, स्टैगनेंट वाटर होते हैं, वहाँ पाए जाते हैं। फ्रेश वाटर स्वॉम्प्स होते हैं वहाँ पे भी पाए जाते हैं, और मियांडरिंग रिवर्स हैं, मैंग्रोव्स है और टाइडल टूल्स है, वहाँ पे भी पाए जाते हैं, राइट। फिर अब आगे देखते हैं, और ये जो सब है मैं ये इसलिए जल्दी जल्दी, आपको लग रहा होगा कि ये जल्दी बता रही हूँ, इसलिए बता रही हूँ, एक तो ये चैप्टर थोड़ा बड़ा हो जा रहा है अगर मैं एक एक चीज़ एक्सप्लेन करते रहूँगी, दूसरा ये सेम चीज़ें ज्योग्राफी में ऑलरेडी कवर्ड है, राइट। अगर आप ज्योग्राफी लेक्चर्स आप कवर कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो आपको ये तो आराम से समझ में आ जाने चाहिए। और मैंने कुछ टाइम से पहले पढ़ाया भी हुआ है, राइट, ये सब ये जो है, इसलिए मैं थोड़ा जल्दी बता रही हूँ, ओके। फिर आगे बढ़ते हैं, इससे खतरा है हैबिटेट डिस्ट्रक्शन से, और फिर टी और कॉफ़ी कल्टीवेशन होता है, उस वजह से भी इसे प्रॉब्लम है, राइट। तो ये आपका है, यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑटर, ओके। और फिर आपका है हिमालयन सरो, ये है हिमालयन सरो, और फिर बाद में है आपका रस्टी स्पॉटेड कैट, राइट, ये रहा। फिर आगे देखते हैं स्लॉथ बेयर। स्लॉथ बेयर इसके कैटेगरी है, कंजर्वेशन स्टेटस है इसका वल्नरेबल। कहाँ पाया जाता है? इंडिया, नेपाल, भूटान और श्रीलंका में। गुजरात से लेकर नॉर्थ जो वेस्टर्न घाट्स है वहाँ तक पाया जाता है, राइट। ज्योग्राफी देखते हैं, wet and dry tropical forest, grasslands, जो लोलैंड स्पीसीज है वो इस हाइट तक पाई जाती है। इसे खतरा है हैबिटेट लॉस के वजह से, पोचिंग के वजह से, क्योंकि फॉरेस्ट प्रोड्यूस के लिए इसे इस्तेमाल किया जाता है, और मोनोकल्चर जो, राइट, जो ट्री प्लांटेशन किया जाता है उससे इसे, उसके वजह से भी इसे खतरा होता है। और फिर उसकी जो बियर है, ये एक तरह का भालू होता है, तो उसकी जो चर्बी होती है उसे मेडिसिन्स में इस्तेमाल किया जाता है, तो उससे उस वजह से भी इसे मतलब इसे खतरा होता है, उसके लिए इसे मार दिया जाता है। फिर आता है बंगाल स्लो लोरिस, राइट, तो इसका स्टेटस है वल्नरेबल। कहाँ पाया जाता है? अब बंगाल से पता चल रहा है कहाँ पे होगा ये, ऑब्वियसली। फिर बांग्लादेश हो गया, राइट, तो और Cambodia, China, north eastern India और अरुणाचल प्रदेश, असम एटसेट्रा, राइट। तो मोस्टली नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया और फिर कंबोडिया, चाइना इस तरफ पाया जाता है। फिर आर्बोरियल नॉक्टर्नल स्पीसीज है, मतलब ये रात को जगता है, राइट। और फिर ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट में पाया जाता है, semi and moist deciduous forest में भी पाया जाता है, जो कि नॉर्थ ईस्ट इंडिया का, नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट का ज्योग्राफी है। उसके बाद फिर हैबिटेट लॉस की वजह से, फार्मिंग के वजह से, और जो रोड बिल्डिंग होता है, डैम कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी है, पावर लाइन से सब होता है, और हंटिंग भी की जाती है, और मेडिसिनल पर्पस के लिए भी इसे इस्तेमाल किया जाता है, तो उस वजह से इसे काफ़ी खतरा पहुंचता है। फिर आते हैं ट्रेवनकोर फ्लाइंग स्क्विरल। तो हमने पिछले पार्ट में हमने मलाबार स्क्विरल के बारे में पढ़ा था, अब हम पढ़ रहे हैं ट्रेवनकोर। तो ट्रेवनकोर और मलाबार कहाँ है ये आपकी गैस नहीं करना, आपको पता होना चाहिए। इसकी कैटेगरी है नियर थ्रेटेंड, राइट। तो ये रेस्ट्रिक्टेड है कहाँ कहाँ पे? वेस्टर्न घाट्स में, जो कि सदर्न इंडिया में पड़ता है, और श्रीलंका में पाया जाता है, राइट। तो केरला, तमिलनाडु, ब्रह्मगिरी से लेकर ब्रह्मगिरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वहाँ पे भी, कर्नाटका में वहाँ पे पाया जाता है। तो आर्बोरियल है और नॉक्टर्नल है ये जो स्पीसीज है, और एवरग्रीन डेसिडुअस और माउंटेन फॉरेस्ट में पाया जाता है, राइट। फिर आप इसे खतरा है हैबिटेट लॉस की वजह से, जो कि एग्रीकल्चर की वजह से होता है, और ह्यूमन के बसने की वजह से, ह्यूमन सेटलमेंट्स की वजह से होता है, उसे इसे खतरा पहुंचता है। तो आप ये देख सकते हैं ये आपका है ट्रेवन फ्लाइंग स्क्विरल, ट्रेवनकोर का, और ये आपका लॉरिस है, यहाँ पे देखिए पूरा नाम बंगाल स्लो लॉरिस, राइट ये। और फिर बाद में आपका है स्लॉथ बेयर, राइट, यहाँ पे देखिए ये है आपका स्लॉथ बेयर, राइट। आगे बढ़ते हैं, स्नफ बिन डॉल्फिन, राइट। तो डॉल्फिन है, मराइन एनिमल है, I mean water body में रहता है, एक्वेटिक एनिमल है। स्टेटस है वल्नरेबल। चिलिका लेक, राइट, ये कहाँ पे है चिलिका लेक? इंडिया में चिलिका लेक में पाया जाता है और साउथ ईस्ट एशिया में पाया जाता है। तो coastal area, right, coastal area जहाँ पे जो कि मड़ी है, जहाँ पे मतलब मिट्टी ज़्यादा है, राइट, तो कीचड़ ज़्यादा है, नॉट मिट्टी, कीचड़, मड़ी, मड का मतलब कीचड़ होता है। ब्रैकिश वाटर है और रिवर माउथ्स में ये ज़्यादातर पाया जाता है। इसे खतरा है हैबिटेट लॉस की वजह से और हैबिटेट डिग्रेडेशन की वजह से, राइट। फिर आता है स्नो लेपर्ड। स्नो लेपर्ड नाम से पता चल रहा है, स्नो मतलब जहाँ पे बर्फ़ होती है, तो ये कहाँ पाया जाएगा मोस्टली। इसका स्टेटस है एंडेंजर्ड, राइट। तो high mountain, right, high mountain areas में पाया जाता है। Pamir, Karakoram range, Hindu Kush, Himalayan range India में। और इंडिया में कहाँ कहाँ पे पाया जाता है? जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, उत्तराखंड, राइट। तो जहाँ जहाँ बर्फ़ पड़ती है वहाँ पे ये पाया जाता है। फिर आगे देखते हैं alpine and sub alpine, right. Alpine जो इकोलॉजिकल जोन है वहाँ पे ये पाए जाते हैं और स्टीप टेरेन्स में पाए जाते हैं, राइट, वहाँ पे। और ये क्या होता है, इसे खतरा किस किस चीज़ से, इसके खाने के लिए, इसके शिकार के लिए कोई नहीं है, मतलब इसके खाने के लिए वहाँ पे कम है, राइट, क्योंकि ये ऐसी जगह में रहते हैं जहाँ पे ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी नहीं होती है। फिर वहाँ पे इलीगल ट्रेड भी किया जाता है इनका, उसके लिए मारा जाता है। फिर एनिमल पीपल कॉन्फ्लिक्ट हो जाते हैं और फिर conservation, lack of conservation capacity policy, मतलब लोगों में ज़्यादा वहाँ के जो आसपास के लोग हैं उनमें इसे किस तरह से कंजर्व करना है, इसका संरक्षण किस तरह से करना है, उसकी अवेयरनेस नहीं है, ये एक दिक्कत है और उससे इसे खतरा है। फिर आते हैं हम स्वॉम्प डियर पे, इसका स्टेटस है वल्नरेबल, राइट। कहाँ कहाँ पाया जाता है, स्वॉम्प से आपको पता चल रहा है मोस्टली किस तरह की ज्योग्राफी में पाया जाता होगा, राइट। तो ये देखिए नॉर्दर्न और सेंट्रल इंडिया में पाया जाता है, साउथ वेस्टर्न नेपाल में पाया जाता है, जैसे कि असम और फिर असम, सुंदरबंस में, नाम से पता चल रहा है स्वॉम्प। फिर इंडो गैंजेटिक एरियाज में तो ओपन साल, राइट, तो जहाँ पे ग्रास है, अंडर स्टोरी होती है वहाँ पे और ग्रासलैंड्स पाए जाते हैं, ट्रू स्वॉम्प्स डियर होते हैं वहाँ पे पाया जाता है, राइट। और जो मैंग्रोव, सुंदरबन के जो मैंग्रोव्स हैं वहाँ पाए जाते हैं। खतरा इसे है हैबिटेट लॉस से और due to conversion into agriculture land, ठीक है, जो फॉरेस्ट को एग्रीकल्चर लैंड में कन्वर्ट किया जाता है उनसे इनका घर छिन जाता है। तो राइट, ये आपका स्नफिन डॉल्फिन है, ये आपका है स्नो लेपर्ड और ये आपका स्वॉम्प डियर, राइट। आगे देखते हैं चीरू।
तो चीरू के बारे में जानते हैं, इसका स्टेटस है एंडेंजर्ड इंडिया में, और इंडिया में पाया जाता है, जम्मू कश्मीर में, और फिर चाइना में पाया जाता है। हाई एल्टीट्यूड प्लेन्स में से ये पाया जाता है, और हिल प्लेट्यू में और माउंटेन वैली में। और इसे इसके फर के लिए, मतलब इसके जो इसके ऊपर जो खाल होती है बाल की जैसी, वो उसके लिए इसे इसकी हंटिंग की जाती है और इसे शॉल बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। बहुत अच्छे क्वालिटी का शॉल्स बनते हैं, इसलिए इसे मारा जाता है। फिर हम आते हैं टिबेटन फॉक्स के बारे में जानते हैं। ये लीस्ट कंसर्न है, राइट। तो ये नाम से पता चला टिबेटन फॉक्स मतलब किस तरह के कहाँ पर है मिलेगा ये ज़्यादा, तिब्बत प्लेटू में, और फिर उस वहाँ की ज्योग्राफी से आप इसे रिलेट कर सकते हैं, राइट। तो टिबेटन प्लेटो लद्दाख एरिया में जो कि इंडिया में, और चाइना और नेपाल में पाया जाता है, राइट। तो अपलैंड प्लेन्स होते हैं, प्लेन हिल्स हैं वो जहाँ पे जैसे वहाँ पे कैसे रहते हैं, और फिर devoid of trees and shrubs, क्योंकि लद्दाख को डेजर्ट कहा जाता है, राइट। तो तिब्बत भी कुछ ऐसा ही होता है, तो वहाँ पे पाए जाते हैं जहाँ पे ज़्यादा ग्रासलैंड नहीं है, राइट, स्पेयर ग्रासलैंड होता है और ज़्यादातर जो पेड़ पौधे वहाँ पे नहीं होते। इसे ज़्यादा किसी चीज़ से खतरा नहीं है, नो मेजर थ्रेट, इसलिए इसे लीस्ट कंसर्न में भी रखा गया है। फिर हम आगे देखते हैं टिबेटन गज़ल, अगेन टिबेटन तो नियर थ्रेटेंड है ये, और किंगाई जो कि तिब्बत में है, तिब्बत प्लाटो में पाया जाता है, और इंडिया में लद्दाख और सिक्किम में पाया जाता है। हाई एल्टीट्यूड प्लेन्स ऑब्वियसली, और ये हिल्स और हिल्स ऑल्सो ग्रासलैंड और हिल्स में तो पाया जाता है, ग्रासलैंड और वेटलैंड में भी पाया जाता है, राइट, जो मार्जिन में है। इस हैबिटेट लॉस की वजह से इसे खतरा है मेनली। फिर आता है कियांग, जिसे कहते हैं वाइल्ड एस, राइट। तो फिर इसका है least concern conservation status, least concern है तिब्बतन प्लेटो, राइट, वहाँ पे पाया जाता है ये भी, और चाइना में, नॉर्थ पाकिस्तान और इंडिया में भी पाया जाता है, और नेपाल में पाया जाता है। इंडिया में कहाँ पे, लद्दाख और सिक्किम में पाया जाता है, राइट। फिर बाद में ओपन टेरेंस जो प्लेन है, अल्पाइन मेडोज में पाया जाता है। अल्पाइन मतलब ऑब्वियसली जो हिली एरियाज है और हाई एल्टीट्यूड एरियाज है वहाँ पे, जहाँ पे ग्रासेस और सेजेस अबंडेंट होते हैं, राइट। फिर इसे खतरा है हंटिंग से, शिकार करने से, और इसके और क्या होता है, जो डोमेस्टिक लाइव स्टॉक है, मतलब जो कुछ ऐसे मवेशी ये सब होते हैं जो जिन्हें पालतू बना लिया जाता है, डोमेस्टिकेट किया जाता है, तो उनसे भी इन्हें बीमारियां फैलती हैं, राइट। तो उस वजह से इनकी तादाद में कमी आती है। तो ये आपका, ये आप देख सकते हैं वाइल्ड एस कियांग, राइट, ये है वाइल्ड एस कियांग। और फिर बाद में हम देख रहे थे तिब्बतन फॉक्स, राइट, तो ये है आपका तिब्बतन फॉक्स। और फिर यहाँ पे देखिए तिब्बतन गज़ेल और किया चीरू। फिर हम आते हैं टाइगर, राइट। टाइगर का स्टेटस है एंडेंजर्ड, ठीक है। तो ये कहाँ कहाँ पाया जाता है, साउथ वेस्ट एशिया, South West Asia, Central Asia जो कि जावा और बाली में है, राइट। उसके बाद वहाँ पे तो वैसे एक्चुअली डिसअपियर हो चुके हैं। और एशियन कंट्रीज है जैसे Bangladesh, Bhutan, Cambodia, China, India, Indonesia, Malaysia और Laos, Myanmar, Nepal, Russia, Thailand और वियतनाम। तो ये काफ़ी इन जगह में पाया जाता है। तो साउथ ईस्ट एशिया और साउथ एशिया में पाया जाता है, राइट। तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट, राइट, जो एशिया के ट्रॉपिकल फॉरेस्ट है वहाँ पे पाया जाता है। और इसे खतरा है पोचिंग से, शिकार से और मैन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट से, राइट। तो इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ के वजह से होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़, ये एक तरह के मेडिसिनल प्रॉपर्टी है, राइट। जहाँ पे सूजन हो जाती है, इन्फ्लेमेशन हो जाती है, उसे रोकने में मदद होती है। तो फिर उस जो टाइगर में कुछ ऐसे मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ पाई जाती है जिसकी वजह से इन्हें इनका शिकार किया जाता है। फिर आते हैं हम उरियाल पे, वल्नरेबल स्टेटस है उसका, और इंडिया में सिर्फ लद्दाख में पाया जाता है और सेंट्रल और साउथ वेस्ट एशिया में पाया जाता है। मॉडरेट से एरिड हैबिटेट में, एरिड हैबिटेट ग्रासलैंड में पाया जाता है, राइट। तो इसे खतरा है पोचिंग से और जो वहाँ के जो मवेशी हैं, लाइव स्टॉक है, उनसे कंपटीशन से इसे खतरा है। फिर हम आगे बढ़ते हैं इंडियन बफेलो, राइट। इसका स्टेटस है एंडेंजर्ड, सदर्न नेपाल में, सदर्न भूटान में, western Thailand, right, northern Myanmar, India में कहाँ पे बस्तर रीजन जो मध्य प्रदेश, असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, उड़ीसा और महाराष्ट्र में पाया जाता है। तो लो लाइंग एलुवियल ग्रासलैंड में भी पाया जाता है, डेसिडुअस फॉरेस्ट में भी पाया जाता है, मार्शेज और रिवर में भी पाया जाता है, राइट। नाम याद रखिए इंडियन बफेलो। फिर interbreeding with feral and domestic buffalo hunting है। तो फिर जो डोमेस्टिकेटेड, क्योंकि ये वाइल्ड होते हैं तो इनको अगर डोमेस्टिकेटेड से अगर इंटरब्रीड किया जाता है तो फिर क्या होता है, इनकी रेजिस्टेंस में, मतलब जो इनकी शक्ति होती है उस पर खतरा होता है। तो इस वजह से इन्हें खतरा पहुंचता है, इनकी तादाद में कमी आती है, हैबिटेट लॉस इनका इससे इन्हें खतरा है। तो ये इंडियन बफेलो टाइगर, राइट, आप देख सकते हैं पिक्चर में। और फिर ये रहा आपका उरियल। फिर आगे बढ़ते हैं उरियल के बाद यहाँ पे टेरापिन, राइट, टेरापिन 6A है, तो उसके बारे में जानते हैं। टेरापिन ये एक तरह का कछुआ है, इसलिए यह 62A और 62B दिया गया। ये भी टर्टल है और ये भी टर्टल है, नाम अलग है, राइट। तो फिर इसका स्टेटस है क्रिटिकली एंडेंजर्ड। ये कहाँ पे मोस्टली पाया जाता है? बांग्लादेश, इंडिया, कंबोडिया और इंडोनेशिया, मलेशिया में, ठीक है। तो टेरेस्ट्रियल नेस्ट साइट्स, मतलब जहाँ पे ये अपना घोंसला बना के रह सकते हैं, मतलब जहाँ पे ये अपना बना के रह सकते हैं। Tidal area of largest river estuaries, क्योंकि ये कछुआ है तो ऑब्वियसली एस्चुरीज इस टाइप की जगह में ये रहता है, ठीक है। तो फिर मोस्टली इसका इनका ट्रेड किया जाता है, तो उस वजह से इन्हें खतरा होता है। फिर Terrecarinate, right, terrecarinate hill turtle, right, ये पाया जाता है। इसका स्टेटस वल्नरेबल है, इंडिया और बांग्लादेश में पाया जाता है और ये पूरी तरह से टेरेस्ट्रियल होता है, ये वाटर बॉडीज़ में नहीं रहता है। और इससे खतरा किस चीज़ से उसके बारे में कोई डिस्क्रिप्शन नहीं दिया गया है। फिर अब आते हैं घड़ियाल पर, ठीक है। तो ये घड़ियाल है, इसका स्टेटस है क्रिटिकली एंडेंजर्ड। इंडिया में जो चंबल रिवर है वहाँ पे पाया जाता है। चंबल रिवर कहाँ पे है इंडिया में। फिर गिरवा रिवर, पॉप और जो सोन नदी है, राइट, बिहार और यूपी में, वहाँ पे पाए जाते हैं। और ये मोस्टली टेरेस्ट्रियल और फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, ठीक है। फिर क्या इसे खतरा किस चीज़ से है, जो उनका हैबिटेट है वो चेंज हो जाता है, उससे इन्हें खतरा है उनके हैबिटेट में, क्योंकि मोस्टली वाटर बॉडीज़ ये सब में रहते हैं। और हम देखते हैं किस किस तरह से पोल्यूशन की वजह से और भी जो भी बहुत सारे ह्यूमन फैक्टर्स की वजह से किस तरह से उनके हैबिटेट में चेंजेस आ रहे हैं, उनसे इसे खतरा होता है। फिशिंग की वजह से, एग्रीकल्चर की वजह से और ग्रेजिंग की वजह से उसे इसे खतरा पहुंच रहा है। फिर हम आते हैं India soft shell turtle, right, जो इसका जो ऊपर का शेल होता है वो काफ़ी सॉफ्ट होता है, इसलिए इसका नाम रखा गया है सॉफ्ट शेल टर्टल। स्टेटस है इसका वल्नरेबल, यहाँ पे देख सकते हैं स्टेटस इसका वल्नरेबल है। इंडिया में पाया जाता है जो गंगा रिवर है उसके आसपास में, और बांग्लादेश में और पाकिस्तान में भी पाया जाता है। टेरेस्ट्रियल और फ्रेश वाटर में ये पाया जाता है, राइट। तो इसको ट्रेड के लिए जो ईस्ट एशियन मार्केट है वहाँ पे इसका काफ़ी ट्रेड किया जाता है, धंधा किया जाता है, तो उस वजह से इसके मारा जाता है। फिर हम आते हैं ग्रीन टर्टल पे, राइट। तो इसका स्टेटस है एंडेंजर्ड। तो थ्रू आउट जो ट्रॉपिकल वाटर है वहाँ पे पाया जाता है, लेस ट्रॉपिकल एरिया है वहाँ पे पाया जाता है। और इंडिया में जो इंडियन ओशन है, राइट, जो इंडिया महासमुद्र है, महासागर है, वहाँ पे ईस्ट वेस्ट मेडिटेरियन सी और पैसिफिक ओशन में भी ये पाया जाता है, राइट। तो काफ़ी ज़्यादा एरियाज़ में वाटर बॉडीज़ में पाया जाता है। तो हाईली माइग्रेटरी होता है ये, ब्रॉड हैबिटेट मैंने बताया था काफ़ी ज़्यादा जगह पाया जाता है, जब पैसिफिक ओशन में भी, मेडिटेरियन ओशन में भी, इंडियन ओशन में भी पाया जा रहा है, राइट। तो फिर थ्रू आउट जो ट्रॉपिकल वाटर्स है वहाँ पे पाया जाता है। तो फिर इसलिए ये काफ़ी ज़्यादा जगह में रहते हैं और ड्यूरिंग पूरे लाइफ टाइम में ये काफ़ी ज़्यादा माइग्रेट भी करते हैं। तो इसे खतरा कैसे पहुँचता है, इनके बहुत दिक्कत आती है अपने अंडों को रखने में, राइट, एडल्टिंग के टाइम नेस्टिंग में, राइट, क्योंकि कछुओं का यही प्रॉब्लम होता है, उनके नेस्टिंग ये सब के लिए बहुत दिक्कत होती है, तो उस वजह से इन्हें खतरा पहुंचता है। तो ये देखिए, ये है सॉफ्ट शेल टर्टल, राइट। फिर एक है टेरापिन और ये घड़ियाल। आगे देखते हैं हॉर्सबिल टर्टल, इसका स्टेटस है क्रिटिकली एंडेंजर्ड। तो थ्रू आउट जो ट्रॉपिकल वाटर्स है इसका भी लार्ज एक्सटेंट है, sub tropical, Atlantic Ocean, Indian Ocean, सब जगह में पाया जाता है। तो ये भी काफ़ी ज़्यादा माइग्रेटरी होता है, पूरे अपने लाइफ टाइम में माइग्रेट करता रहता है, राइट। तो जो इसके टॉर्टोइज के जो शेल होते हैं उसका काफ़ी ज़्यादा ट्रेडिंग की जाती है और जो इसके एग्स होते हैं उन्हें कलेक्ट किया जाता है, इसको मीट के लिए मारा जाता है। जो इसके नेस्टिंग जहाँ पे अंडे रखते हैं उसके नेस्टिंग जो हैबिटेट्स होते हैं उन्हें भी ख़राब कर दिया जाता है फिर, राइट। तो उसको ऑयल ये सब की वजह से जो पोल्यूशन होता है, जो मराइन मीन जो एक्वेटिक बॉडी होती है जहाँ पे रहते हैं, क्योंकि ये पानी में रहते हैं वहाँ पे पोल्यूशन पहुँच पहुँच होता रहता है, उस वजह से भी इसे प्रॉब्लम है। और हाइब्रिडाइजेशन की वजह से भी इसे बहुत खतरा पहुँचता है। फिर देखिए, फिर आता है लेदर बैक टर्टल, मतलब जिसकी नाम से पता चल रहा है जिसकी जो परत है ऊपर वाली, जिसका बैक है वो लेदर का बना होगा। स्टेटस है इसका वल्नरेबल। तो लेदर बैक are distributed, काफ़ी जगह में ये बटे हुए होते हैं, मतलब फैले हुए होते हैं। तो इनके नेस्टिंग साइट्स होते हैं जो वो सैंडी बीचेस में भी, ट्रॉपिकल सैंडी बीचेस में पाए जाते हैं। फॉरेजिंग रिंग जैसे टेम्परेट से लेकर सब पोलर एरियाज में भी ये पाए जाते हैं। तो turtle inhabiting tropical, sub tropical, sub polar, extensive migration, right. तो ये काफ़ी ज़्यादा जगह में पाए जाते हैं, तो इस वजह से माइग्रेशन भी बहुत ज़्यादा, बहुत दूर दूर तक माइग्रेट करते हैं और बहुत अलग अलग सीजन्स में भी माइग्रेट करते हैं। इन्हें भी खतरा है हैबिटेट डिस्ट्रक्शन की वजह से, पोल्यूशन की वजह से, क्लाइमेट चेंज की वजह से, राइट, और फिशरीज़ के वजह से, फिशिंग की जाती है उसके वजह से भी। फिर हम आते हैं फेमस ऑलिव रिडली टर्टल के बारे में। इसका स्टेटस है वल्नरेबल, राइट। थ्रू आउट जो ट्रॉपिकल वाटर है, एक्सेप्ट जो मैक्सिको है वहाँ पे बस नहीं पाया जाता, लेकिन जो पूरा जो ट्रॉपिकल एरिया है वहाँ पे जितना भी वाटर बॉडीज है लगभग वहाँ पे पाया जाता है, राइट। इंडिया में मोस्टली कहाँ पे पाया जाता है ये आपको बताना है, किस किस स्टेट में सबसे ज़्यादा ऑलिव रिडली टर्टल पाए जाते हैं, जहाँ पे उसका नेस्टिंग ग्राउंड है, राइट। फिर देखते हैं ज्योग्राफी देखते हैं, मल्टीपल हैबिटेट्स के बहुत सारे हैबिटेट हैं ना, यहाँ नाम से यहाँ से यहाँ पे पता चल रहा है। तो माइग्रेशन थोड़ा लेस होता है कंपेयर टू जो दूसरे होते हैं उनसे कंपेयर करें तो कम माइग्रेशन किया जाता है। यूजुअली करंट के द्वारा, मतलब जो करंट्स होते हैं ओशन का करंट होते हैं उससे ये कैरी किए, मतलब उससे ये आगे आगे बढ़ जाते हैं, राइट। तो मोस्टली टारगेटेड इसका एक्सप्लॉयटेशन किया जाता है, इसे ज़बरदस्ती पकड़ लिया जाता है फिशरीज़ की वजह से, इनका हैबिटेट डिस्ट्रक्शन किया जाता है, राइट। और इन्हें डिसीजेस उस वजह से बीमारियां भी हो जाती है, पोल्यूशन भी हो जाता है, और इन्हें इनका शिकार भी किया जाता है, प्रीडेशन भी किया जाता है, उससे इसे बहुत ज़्यादा खतरा है। तो ये देखिए ऑलिव रिडली और ये लेदर बैक सी टर्टल। फिर हम आते हैं बंगाल फ्लोरिकन, राइट। तो इसका स्टेटस है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, राइट। तो टू पॉपुलेशन जैसे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, यूपी में, नेपाल, यूपी, असम, अरुणाचल प्रदेश में और नेपाल में भी पाया जाता है। फिर South East Asia, Cambodia, Vietnam, वहाँ पे भी पाया जाता है, राइट। तो लो लैंड जो ड्राई है और नेचुरल सेमी नेचुरल जो ग्रासलैंड्स है, ओपन फॉरेस्ट, वहाँ पे पाए जाते हैं। तो खतरा इनसे किससे, जो ग्रासलैंड्स हैं वो धीरे धीरे बदलने लग जाते हैं, उनका नेचर बदलने लग जाता है, राइट। ग्रासलैंड्स मतलब वहाँ पे घास की कमी होने लग जाती है, किस वजह से, ओवर ग्रेजिंग की वजह से, राइट। फिर इनअप्रोप्रिएट कटिंग, राइट, जो वहाँ पे ज़्यादा पेड़ों को काटना, ये सब पेड़ों को ज़्यादा काटा जाता है, प्लॉगिंग मतलब यहाँ पे एग्रीकल्चर ये सब एक्टिविटीज़ भी ज़्यादा होती है, फ्लडिंग इस वजह से ज़्यादा होने लग जाती है, डैम कंस्ट्रक्शन के वजह से जो इलीगल डेवलपमेंट हो रहा है उस वजह से भी इन्हें काफ़ी ज़्यादा खतरा पहुँचने लगता है। फिर बाद में आता है हमारा ब्लैक नेक्ड क्रेन, ठीक है, तो नाम से पता चल रहा है वो किस तरह से दिखता होगा, आप इमेजिन कर सकते हैं। स्टेटस है इसका वल्नरेबल, इंडिया में लद्दाख में पाया जाता है और चाइना में, भूटान में भी पाया जाता है और अरुणाचल प्रदेश में भी। अल्पाइन बॉग मतलब जो यही हिली एरियाज हैं वहाँ पे पाया जाता है, मेडोज, रिवराइन मार्शेस, राइट, वो वहाँ पे पाए जाते हैं। फिर बाद में देखते हैं इसे खतरा है बहुत ज़्यादा ग्रेजिंग के वजह से, इंटेंसिव ग्रेजिंग होती है उस वजह से, और पेस्टिसाइड्स के इस्तेमाल की वजह से, उस वजह से जो यहाँ पे ग्रासलैंड में रहते हैं उनके डिस्ट्रक्शन हो जाता है, उस वजह से इसे काफ़ी ज़्यादा खतरा होता है। फिर आते हैं चीर फीसेंट, राइट, इसका स्टेटस भी वल्नरेबल है। ये इंडिया में कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड, राइट, जो इस तरह के एरियाज है वहाँ पे पाया जाता है, और पाकिस्तान और नेपाल में भी पाया जाता है, राइट। तो फिर बाद में मोस्टली हिमालयन रेंजेस में, ओके। तो रॉकी टेरेन नाम से पता चल रहा है, रॉकी टेरेन में पाया जाता है, जहाँ पे लंबी लंबी घास होती है, स्क्रब्स होते हैं, राइट, वहाँ पे पाया जाता है। यहाँ पे हाइट भी दी गई है, एल्टीट्यूड भी दिया गया हुआ है 1455 से लेकर 3050 मीटर्स तक, राइट। इन्हें इनका शिकार किया जाता है, इनके अंडों को खाया जाता है। कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ जैसे कि डैम और इलेक्ट्रिसिटी की वजह से भी इनका हैबिटेट लॉस हो रहा है और जिससे इन्हें खतरा पहुंच रहा है, राइट। ये आपका है फ्लोरिकन, ये रहा आपका फ्लोरिकन, राइट। और फिर है आपका ये चीयर फीजेंट। फिर हम देखते हैं फॉरेस्ट आउलेट। आउलेट से आपको पता चल रहा है उल्लू, राइट। तो फॉरेस्ट आउलेट के बारे में जानते हैं। इसका स्टेटस है क्रिटिकली एंडेंजर्ड, एंडेमिक, मतलब ये मोस्टली ये सिर्फ कहाँ कहाँ पाया जाता है, सेंट्रल इंडिया में, राइट। जो सेंट्रल पार्ट है जैसे कि northern western Maharashtra, south east of Madhya Pradesh, right. तो 1997 तक ओनली स्पेसिमेन थे, लेकिन 2000 फिर बाद में रीडिस्कवर किए गए, तो फिर से इसे रीडिस्कवर किया गया था, राइट। तो कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, किस तरह की ज्योग्राफी में पाए जाते हैं, ड्राई डेसिडुअस फॉरेस्ट, राइट, जहाँ टीक ग्राउंड, जो ग्राउंड जहाँ पे ज़्यादा घास होती है, राइट, ये मोस्टली इनका साइट है, मतलब यहाँ पे ज़्यादा रहते हैं। इन्हें खतरा है फॉरेस्ट डिस्ट्रक्शन की वजह से, ऑब्वियस सी बात है, कॉमन फैक्टर है, ह्यूमन सेटलमेंट की वजह से और ज़्यादा ग्रेजिंग की वजह से। फिर आता है बार्किंग डियर, ये जिसे मुंजटैग भी कहते हैं, तो इसका नाम ही काफ़ी अप्रोप्रिएट है। फिर इसका स्टेटस है लीस्ट कंसर्न, राइट। और ये कहाँ पाया जाता है, जो थाई और मलय पेनिनसुला है वहाँ पे पाया जाता है। ग्रेटर संदास जो बोर्निया, जावा, बाली, सुमात्रा, उस तरफ उस एरियाज में ज़्यादा पाया जाता है। तो ऐसे फॉरेस्ट, राइट, जहाँ पे मतलब प्लांटेशन होता है, ट्री प्लांटेशन होता है, coffee plantation, sugar plantation, teak plantation होता है, वहाँ पे पाए जाते हैं मोस्टली, ऐसे फॉरेस्ट के पास आसपास पाए जाते हैं। उसके बाद हैबिटेट लॉस की वजह से, मतलब हैबिटेट में इंक्रोचमेंट, कोई और आके वहाँ पे मतलब एक तरह से इंक्रोचमेंट का ये मतलब होता है जैसे आपका ये लैंड है, प्रॉपर्टी है, राइट। कोई आता है और धीरे धीरे यहाँ पे अपना कुछ सेटल कुछ बनाने लग जाता है थोड़ी थोड़ी जगह में, फिर धीरे धीरे इस जगह को हड़पने लग जाता है, तो उसे इंक्रोचमेंट बोलते हैं। तो उसी तरह से इनका जो हैबिटेट होता है उसमें इंक्रोचमेंट शुरू हो जाता है, राइट। उस वजह से इन्हें खतरा है। फिर बाद में इसे फ्रेश मीट के लिए इसका शिकार किया जाता है, राइट। तो आप ये देख सकते हैं बार्किंग डियर, और ये है आपका ऑवलेट, फॉरेस्ट ऑवलेट। फिर आगे देखते हैं चितल, ठीक है। चितल ये भी I think important species है, राइट। तो इसका स्टेटस है लीस्ट कंसर्न। तो यहाँ पे देखिए कुछ वो दिया गया हुआ है, राइट। तो 8 to 30 degree north जो इंडिया में है, जैसे सिक्किम में, फिर नेपाल भूटान में पाया जाता है, बांग्लादेश में पाया जाता है, श्रीलंका में पाया जाता है, वेस्ट बंगाल और ईस्टर्न राजस्थान में पाया जाता है, राइट। उसके बाद ये क्या कहते हैं फुट हिल्स, जो हिमालय के फुट हिल्स है वहाँ पे, राइट। और फिर वेस्टर्न असम में, और जो इंडिया के इंडियन पेनिनसुलर है थ्रू आउट उस इंडिया के पेनिनसुलर में भी पाया जाता है, राइट। फिर बाद में जो मॉइस्ट फॉरेस्ट होते हैं वहाँ पे जाना ये अवॉइड करते हैं। जो सेमिड एरिया है, ओपन सेमिड एरिया में वहाँ पे जाते हैं, मतलब वहाँ पे जाना सॉरी अवॉइड करते हैं। Avoids dense moist forest, open semi area and semi arid area and arid desert. तो ये ठीक है, वहाँ पे ज़्यादा अवॉइड करते हैं। फिर मॉइस्ट ड्राई डेजर्ट्स में पाए जाते हैं, थॉर्नी स्क्रब और ग्रासलैंड्स में पाए जाते हैं, राइट। फिर आप देखते हैं इसे खतरा है हंटिंग से, और जो वहाँ के जो डोमेस्टिक लाइव स्टॉक है उससे खतरा है, लेकिन वैसे मेजर इसे कोई खतरा नहीं है, लेकिन जो पॉसिबल खतरे हैं वो पॉसिबल थ्रेट्स है वो बताएं। फिर 75th पे आते हैं जो है जिसे कहते हैं गोरल या फिर वॉटसोनी, राइट, वॉटसोनी। तो ये इसका स्टेटस है नियर थ्रेटन्ड, यहाँ पे देख सकते हैं, एक मिनट, हाँ नियर थ्रेटन्ड। पाए कहाँ कहाँ जाता है? बांग्लादेश, चाइना, सदर्न तिब्बत और नॉर्दर्न इंडिया में कहाँ कहाँ पे, सिक्किम में और फिर नॉर्दर्न पाकिस्तान में पाया जाता है, और पॉसिबली शायद वेस्टर्न म्यांमार में भी इसे पाया जाता है, राइट। फिर ये जो स्टीप माउंटेन्स होते हैं और एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं, राइट, नियर जो क्लिफ मतलब इस तरह के होते हैं पहाड़ में, उसे क्लिफ कहते हैं, राइट, इस जगह को क्लिफ कहते हैं। फिर feed in grassy rides and steep rock जो स्लोप्स होते हैं, राइट, इसे स्लोप कहते हैं। तो इन इन जगह में ज़्यादा पाए जाते हैं। तो हैबिटेट डिस्ट्रक्शन की वजह से और जो लाइव स्टॉक है उससे उनसे कंपटीशन की वजह से इन्हें खतरा होता है, राइट। तो ये आपका है गोरल और ये आपका चीताल, ठीक है, ये डियर है ये चीताल है। आगे देखते हैं हॉक डियर, ठीक है, हॉक डियर, इसका स्टेटस है एंडेंजर्ड, ओके। तो ये पाया कहाँ कहाँ जाता है? Pakistan, northern and north eastern India में, राइट, और अक्रॉस नॉन सैंडेलिक रीजन जो है वहाँ पे, और सदर्न चाइना में भी थोड़ा बहुत पाए जाते हैं। तो वेट और मॉइस्ट टॉल ग्रासलैंड्स होते हैं वहाँ पे पाए जाते हैं, और फ्लड प्लेन ग्रासलैंड्स हैं वहाँ पे भी पाए जाते हैं। इन्हें खतरा है हैबिटेट डिस्ट्रक्शन की वजह से, राइट, और फिर हंटिंग के वजह से इन्हें खतरा पहुंचता है। उसके बाद देखते हैं हाइना। हाइना का स्टेटस है नियर थ्रेटेंड। अफ्रीका में, अरब पेनिनसुला में, टर्की में और इंडियन सब कॉन्टिनेंट में और रिसेंटली नेपाल में भी इसे देखा गया है, राइट। फिर ओपन हैबिटेट में रहते हैं, लाइट थॉर्न जहाँ पे थोड़े बहुत कांटे होते हैं, और ये डेजर्ट्स को अवॉइड करते हैं मोस्टली, जहाँ पे एकदम खुले डेजर्ट्स होते हैं उन्हें अवॉइड करते हैं, राइट। परसिक्यूशन मतलब इन्हें पॉइजन कर दिया जाता है, इन्हें जहर दे दिया जाता है, तो उसकी वजह से ये मर जाते हैं, उनसे इसे काफ़ी खतरा होता है। फिर 78 में आता है नीलगाय। नीलगाय लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में आता है, राइट। ये इंडिया में काफ़ी वाइडली फैला हुआ है, जो लो लैंड है नेपाल में और जो बॉर्डर एरियाज़ है पाकिस्तान और बांग्लादेश में, वहाँ पे ये लगभग एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, right. Right, border areas Nepal और पाकिस्तान में पाए जाते हैं, लेकिन बांग्लादेश में एक्सटिंक्ट हो चुके हैं। फिर बाद में ये देखिए एरिड एरियाज़ में पाए जाते हैं, स्क्रब्स, ड्राइड एसिडुअस में, एग्रीकल्चरल एरियाज़ में पाए जाते हैं। और ये डेंस फॉरेस्ट को अवॉइड करते हैं, बहुत डेजर्ट्स जहाँ पे होते हैं उसे अवॉइड करते हैं। और ये फिर ब्राउजर्स और ग्रेजर्स होते हैं, मतलब नाम से पता चल रहा है ये नीलगाय है, नीलगाय जो क्या है घास ये सबको ही खा के रहते हैं, राइट। तो ग्रेजिंग इनका मेन सोर्स है फूड का। फिर बाद में जहाँ पे एग्रीकल्चर प्रेस्ट ये सबको बनाया जाता है, वो कंस्ट्रक्शन किया जाता है, उस वजह से इसे खतरा है। और जहाँ पे हंटिंग की परमिशन दी गई है उस वजह से क्या है, इसे बहुत ज़्यादा खतरा पहुँच रहा है, इनकी हंटिंग अलाउ कर दी गई है, राइट। तो ये आप देख सकते हैं हाइना, नीलगाय, राइट। और फिर एक और था हॉग डियर, राइट। ये आपका हॉग डियर, ये हाइना और नीलगाय, राइट। फिर हम आते हैं सांबर। सांबर मतलब जो खाने वाला सांबर नहीं है, राइट। तो ये एक तरह का डियर है और I think आपको पता भी होना चाहिए, अभी तक तो पता होगा बहुत लोग को I think. इसकी कैटेगरी है वल्नरेबल, ये वल्नरेबल में आता है। इंडिया में कहाँ पे पाया जाता है? East along the southern Himalayas, जो सदर्न हिमालयस में वहाँ पे पाए जाते हैं, ईस्ट साइड पे पाए जाते हैं इंडिया में, और नेपाल, भूटान, श्रीलंका में भी पाए जाते हैं, ठीक है। फिर बाद में इंडिया में जो थॉर्न और एरिड फॉरेस्ट हैं, राइट, मतलब जो डेजर्ट टाइप के जो फॉरेस्ट होते हैं, जैसे जो कि राजस्थान और गुजरात में पाए जाते हैं, वहाँ पे मिलते हैं। फिर मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट में भी पाए जाते हैं, जो कि जो पूरे पेनिनसुलर एरियाज़ में, और जो पाइन और ओक ट्रीज मतलब हिमालयन एरियाज में भी पाए जाते हैं। तो फिर काफ़ी I think इनका ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, राइट, ये काफ़ी बहुत सारी जगह में पाए जाते हैं। तो फिर हैबिटेट इंक्रोचमेंट की वजह से और हंटिंग की वजह से इसे काफ़ी ज़्यादा खतरा है। फिर आता है वाइल्ड पिग, ये है लीस्ट कंसर्न कैटेगरी में। तो अकर इन मॉडिफाइड फॉर्म, मतलब जो मॉडिफाइड फॉर्म में हर कॉन्टिनेंट में पाया जाता है, एक्सेप्ट जो अंटार्कटिका है, राइट, जो नीचे अंटार्कटिका है वहाँ पे बस नहीं पाया जाता, और कुछ ओशियानिक आइलैंड्स में बस नहीं पाया जाता, बाकी हर जगह पाया जाता है वाइल्ड पिग। तो टेम्परेट ट्रॉपिकल हैबिटेट्स और सेमी एरिड और ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में भी पाया जाता है, तो काफ़ी ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, राइट। तो फिर ग्लोबल तो इसे वैसे कोई ज़्यादा खतरा नहीं है, लेकिन ठीक है, लेकिन हंटिंग हैबिटेट डिस्ट्रक्शन की वजह से थोड़ा बहुत इसे खतरा है। फिर आता है इंडिया का जो पॉर्क्यूपाइन है, ये लीस्ट कंसर्न स्टेटस है इसका, राइट। तो टर्की से लेकर पाकिस्तान में पाया जाता है, इंडिया, चाइना, नेपाल और श्रीलंका में भी पाया जाता है। तो जो रॉकी हिल साइड है और वहाँ पे पाया जाता है, ट्रॉपिकल और टेम्परेट स्क्रब लैंड है वहाँ पे भी पाया जाता है। तो इसे जो एग्रीकल्चर पेस्ट है, राइट, उस तरह से इसे कंसिडर किया जाता है। तो लोकल्स जो होते हैं वो इसे इस्तेमाल करते हैं अपने खाने के लिए। बहुत ख़राब बात है ये, राइट। तो ये देखिए जो वाइल्ड पिग है, ये है आपका वाइल्ड पिग, या ये आपका वाइल्ड पिग है और ये है सांबर, ओके, डियर है ये। तो इसके साथ ये चैप्टर फाइनली ख़त्म होता है। आपसे रिक्वेस्ट है इन वीडियोस को ज़रूर देखिए और इन जो वीडियोस हैं इन लेक्चर्स को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और बने रहिए, right. Thank you so much.